नमस्कार मित्रों, Desire point चैनल के एक नए वीडियो लेक्चर में मैं हूं अमित दुबे और आज के इस वीडियो लेक्चर से हम competitive exams के लिए english grammar की सीरीज स्टार्ट कर रहे हैं, क्योंकि हमने देखा है बहुत सारे छात्र ऐसे हैं जो english grammar की समस्याओं से जूझते रहते हैं। वो बहुत मेहनत करते हैं लेकिन उनकी ग्रामर कंप्लीट नहीं हो पाती। वो चाहते हैं कि कोई ऐसा स्थान मिल जाए, कोई ऐसी जगह मिल जाए जहां पर उनकी पूरी की पूरी ग्रामर कंप्लीट कराई जा सके और उनको बहुत डीप और सरल तरीके से समझाया जा सके। तो मैं आज के इस वीडियो लेक्चर से आपसे वादा करता हूं कि आपकी ये खोज आज पूरी होती है। मैं इस सीरीज में आपके लिए पूरी की पूरी ग्रामर को कवर करूंगा और साथ ही साथ इस ग्रामर को मैं बहुत बारीकी से, सरल शब्दों में और बहुत सटीक तरीके से पढ़ाने वाला हूं कि आपके एग्जाम में जो क्वेश्चंस आते हैं ना, जैसे जैसे मैं पढ़ाता जाऊंगा आपके क्वेश्चंस, आपको एग्जाम के जो क्वेश्चंस बार-बार पूछे जा रहे हैं वो यहाँ पर मिलते जाएंगे, क्वेश्चंस मैच करते जाएंगे और आपके पास कोई भी बुक हो, जिस टॉपिक को मैं पढ़ाकर कंप्लीट करूंगा, ये मेरा वादा है कि आपके लिए वो टॉपिक, आपके पास किसी भी बुक, कोई भी प्रकाशन की बुक हो, वो टॉपिक जब आप उस बुक में पढ़ने जाएंगे तो आपको लगेगा कि हाँ ये टॉपिक कंप्लीट है, ये टॉपिक धुआं हो गया, अब इस टॉपिक में कोई डाउट नहीं है। चलिए अपनी english grammar की सीरीज को स्टार्ट करते हैं, क्योंकि बहुत बड़ी-बड़ी बातें हमने पहले ही कर ली हैं। चलिए, आपका थंबनेल आपने देखा होगा, english grammar for all competitive exams. All का मतलब यहां पर यह है कि आप ssc में तैयारी कर रहे हो, cgl, chsl या फिर कोई भी, आप डिफेंस में तैयारी कर रहे हो, एनडीए वगैरह या फिर X Y group, air force, कोई भी, आप बैंक की तैयारी कर रहे हो, यानी आप कोई भी तैयारी कर रहे हो ए टू जेड, अगर english grammar आपको पढ़ना है तो ये आपका ऐसा पॉइंट है, ऐसी जगह पर आप पहुंच गए हैं कि आपकी english grammar अब कंप्लीट हो जाएगी। चलिए, सबसे पहला प्रश्न, english grammar समझ में क्यों नहीं आती, या फिर english grammar की समस्याओं से हम लगातार जूझ क्यों रहे हैं? इसका एक सरल सा उत्तर है। इसका सरल सा उत्तर है, बहुत ही सटीक उत्तर है। यहां पर लिख दिया हमने टेंस, और इसका एक दूसरा नाम है काल। होता क्या है आपके साथ, होता क्या है कि आपने सिर्फ इसको नहीं समझा है। आपको लगता है कि आप इसको समझ गए हैं, लेकिन आपने इसको नहीं समझा है। अगर आप इसे समझ लेते ना तो आप पूरा का पूरा पार्ट्स ऑफ स्पीच कर सकते हैं, कोई डाउट नहीं होगा। पूरा का पूरा पैसिव वॉइस कर सकते हैं, कोई डाउट नहीं होगा। पूरा का पूरा नरेशन हल कर सकते हैं, कोई डाउट नहीं होगा। सिंथेसिस, सिंटैक्स, ट्रांसफॉर्मेशन, साथ ही साथ हिंदी इंग्लिश ट्रांसलेशन, पैसेज से रिलेटेड क्वेश्चंस, मतलब मैं कह सकता हूं कि आप पूरी की पूरी ग्रामर को हल कर सकते हैं अगर आप इस अकेले को समझ लें, क्योंकि ये नींव है किसी भी मंजिल। कहते हैं, कहावत है कि मंजिल कितनी भी दूर हो, रास्ते हमेशा पैरों के नीचे होते हैं। तो ये पैर है, अगर ये है ना आपके पास तो रास्ता अपने आप बना हुआ है, आप अपनी मंजिल तक पहुंच जाएंगे। टेंस इतना भड़काऊ क्यों है, यानी टेंस इतनी आसानी से समझ में क्यों नहीं आता? इसका भी एक सरल सा उत्तर है, क्योंकि आपने टेंस को समझा ही नहीं। इसके बड़े नखरे हैं, जैसे बालिकाओं के हजार नखरे होते हैं, वैसे ही इसके भी हजार नखरे हैं। आज इसके नखरों को थोड़ा सा हल करेंगे, ध्यान से समझिए। सबसे पहले एकदम बेसिक से चलते हैं। आप टेंस का मतलब क्या समझते हैं पहले ये समझना है। आप समझते हैं कि टेंस का मतलब होता है, यहां पे हमने लिख दिया टेंस, टेंस का मतलब होता है काल। आपने समझ रखा है कि काल का मतलब होता है समय, और समय को आप समझते हैं टाइम, क्योंकि टाइम और समय तो एक ही है। तो यहां से हम इस चीज को निकाल कर कह सकते हैं कि टेंस इज इक्वल टाइम। पहले देखिए हम आपको किस तरह से गलत सिद्ध करेंगे, आपके पुराने विचारों को डिलीट करेंगे और नए विचार आपके दिमाग में भरेंगे। देखिए, अगर आप कहते हैं कि टेंस बराबर काल, काल बराबर समय, समय बराबर टाइम, तो जाहिर सी बात है कि टेंस बराबर टाइम। और अगर ये सही है जो आप समझते आए हैं, तो क्या आपसे किसी ने आज तक पूछा कि भैया आप बताइए आपकी घड़ी में कितना टेंस हुआ है? बड़ी हास्यप्रद बात है, अगर आप ही जाकर किसी से पूछ लें या फिर आपसे आकर कोई पूछ ले कि अब बताइए आपकी घड़ी में कितने टेंस हुए हैं, तो घुमा के एक फैट मारेंगे आप उसको। क्यों? <laughs> क्योंकि उल्टा सीधा प्रश्न पूछ रहा है। ये पूछो ना कि घड़ी में कितना टाइम हुआ है, तो ये ऊट पटांग लगता है सुनने में ही। तो जो चीज सुनने में ऊट पटांग है, आपको क्या लगता है वो सही है? नहीं। टेंस की असली डिफिनीशन, टेंस, टेंस की असली और सरल डिफिनीशन तो ये है कि tense is a form of verb, full stop. इसको हिंदी में लिखें तो आप लिख सकते हैं कि टेंस क्रिया का ही एक रूप है। ये दुनिया की सबसे सरल और सटीक डेफिनेशन है। अब इसको सही सिद्ध करने के लिए आपको अगली स्क्रीन पर चलना होगा। चलिए अगली स्क्रीन पर चलते हैं। एक एग्जांपल हम आपको देते हैं। यहां पर एग्जांपल है they eat an apple, full stop. दूसरा एग्जाम्पल है दे एट एन एप्पल। अब देखिए इसका मतलब क्या है, इसका मतलब देखिए कितना चेंज होता है। दे ईट एन एप्पल, इसका मतलब होगा वे सेब खाते हैं, और दे एट एन एप्पल इसका मतलब होगा उन्होंने सेब खाया। भाई हम बड़े सुस्त आदमी हैं तो धीरे धीरे डिटेल में हर एक चीज को पढ़ाते हैं, ठीक है। चलिए अब देखिए ये कितना चेंज हुआ, यहां पर भी दे था, यहां पर भी दे है, यहां पर भी एन था, यहां पर भी एन है, यहां पर भी एप्पल था, यहां पर भी एप्पल है, लेकिन आपने केवल वर्ब को चेंज किया है, वर्ब चेंज कर दिया आपने। यहां पर ईट था, यहां पे आपने एट कर दिया। ये वाला वाक्य प्रेजेंट का था, ये वाला वाक्य हो गया पास्ट का। तो आप देखिए इसकी कमजोर नस कौन सी है, वर्ब। वर्ब चेंज हो गई, वर्ब चेंज हो गई तो टेंस भी चेंज हो गया। बालकों की कमजोर नस क्या है? जिससे प्रेम करते हैं वो कमजोर नस है। अगर कोई भी आपको तकलीफ देना चाहता है तो आपके पास नहीं आएगा। क्यों? क्योंकि जानता है कि आपके पास गए तो पड़ी कान के नीचे, लेकिन वो कहां जाएगा? उसके पास जिससे आप प्रेम करते हैं उसके माध्यम से आपको दबाने की कोशिश करेगा, आपका चैन और सुकून छीनने की कोशिश करेगा, क्योंकि वो जानता है कि आपकी कमजोर नस कौन सी है। समझ रहे हैं? कमजोरी पकड़ना सीखिए। जैसे लोग आपकी कमजोरी पकड़ते हैं वैसे आप पढ़ाई में कमजोरी पकड़ना सीखिए। चलिए, टेंस की कमजोरी क्या है? टेंस की कमजोरी है वर्ब। क्यों? क्योंकि टेंस क्रिया का ही एक रूप है, वर्ब का ही एक रूप है। Tense is a form of verb. ये बेसिक सी चीज है, बहुत सरल चीज है, बहुत सटीक चीज है। ये दुनिया की सबसे सरल परिभाषा है और इसे अपने दिमाग में बैठा लीजिए। अब टेंस हमें दो चीजों के बारे में बताता है, पहले उसको समझिए और फिर वहां से आप टेंस के रूप निकाल सकेंगे कि आखिर इसके रूप कितने हैं। चलिए, आपने ये समझ लिया, आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। नोट्स आपको ऐप पर मिलेंगे, अभी नहीं, थोड़ा टाइम लगेगा। और ये आप स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, इसके नीचे आप लिख दीजिएगा कि टेंस यानी क्रिया बदलने पर टेंस भी बदल जाता है। ये सिंपल सा एग्जाम्पल है, आप देखिए आगे। आगे आप देखेंगे कि आखिर टेंस हमें बताता किन चीजों के बारे में है। तो अगर आप देखें तो टेंस आपको मुख्य रूप से दो चीजों के बारे में बताता है। एक एक तो ये बताता है आपको टाइम ऑफ एन एक्शन, यहां से जन्म होने वाला है दो लोगों का, तीन लोगों का विशेष रूप से, तो ध्यान से समझिएगा। और दूसरा ये आपको बताता है स्टेट ऑफ एन एक्शन। अब ये टाइम ऑफ एन एक्शन क्या है और स्टेट ऑफ एन एक्शन क्या है, ये समझना हो अगर तो सबसे पहले हम यहां पर समझ लेते हैं कि टाइम ऑफ एन एक्शन ये क्या है। टाइम ऑफ एन एक्शन की बात करें तो सबसे पहला तरीका, मैं एक एग्जांपल लिखता हूं। सबसे पहले मैं लिखता हूं कि राम ईट्स, चलिए राम नहीं लिखते, सीधा सीधा वही लिखते हैं जो आपने लिखा, हम सीधा सीधा लिखते हैं। पहला वाक्य, they eat an apple, full stop. दूसरा, दे एट एन एप्पल। तीसरा, they will eat an apple. मतलब समझिए इनका, इस वाले का, पहले वाले का मतलब है वे सेब खाते हैं, दूसरे वाले का मतलब है उन्होंने सेब खाया, तीसरे वाले का मतलब है वे सेब खाएंगे। तो ये जो टाइम ऑफ एन एक्शन है, जो टेंस आपको पहली चीज बताता है वो है टाइम ऑफ एन एक्शन, दूसरा state of an action. Time of an action का मतलब सीधा सीधा ये है कि ये आपको बताता है कि किसी भी एक्शन के होने का टाइम क्या होगा, किसी भी कार्य के होने का समय क्या होगा। ये आपको तीन तरह का समय बता रहा है। पहला, वे सेब खाते हैं, यानी वर्तमान में सेब खा रहे हैं, यानी ये जो निकल कर आएगा ये प्रेजेंट में बता रहा है कि भैया वो अभी सेब खा रहे हैं, यानी वर्तमान की बात है कि वो सेब खाते हैं, उनकी आदत है सेब खाने की। दूसरा, वे सेब खाएंगे, यानी उन्होंने सेब खाया, जाहिर सी बात है उन्होंने खाया। आप कहते हैं ना कि इसने सेब खाया, मम्मी पूछती है, जैसे घर में ही पूछते हैं कि भैया बताओ किसने सेब खाया, तो आप कहते हैं नहीं नहीं बिट्टी ने सेब खाया है, बहनिया ने सेब खाया है, तो खा लिया ना, खाया यानी पास्ट की बात हो रही है, खाया।
ठीक है, इसने गाना गाया, ये गा रही थी गाना, इसी ने गाया है और यही गाई, ये गाना गाया, इसने गाना गाया था, ऐसा भी हो सकता है। उन्होंने सेब खाया था, ऐसा भी हो सकता है। ठीक है, और वे सेब खाएँगे यानी अभी नहीं खा रहे हैं और ना ही खा चुके हैं, बल्कि खाएँगे यानी आपको भविष्य का सपना भी ये दिखाता है। तो आपके पास टोटल तीन टेंसेस निकल कर आते हैं और वो टेंसेस कहां से निकल कर आते हैं? टाइम ऑफ एन एक्शन से, क्योंकि टाइम ऑफ एन एक्शन में टेंस आपको तीन चीजें बताता है, प्रेजेंट में काम हुआ, पास्ट में काम हुआ या फ्यूचर में होगा। यानी ये हो जाएगा प्रेजेंट टेंस, ये हो जाएगा पास्ट टेंस, ये हो जाएगा फ्यूचर टेंस। ये थोड़ा फेंस जैसा दिख रहा है, फेंस नहीं, टेंस। तो टेंस मुख्यतः तीन प्रकार के होते हैं, आप इसको सीधा सीधा लिख सकते हैं, फर्स्ट, सेकंड और ये हो गया थर्ड। ठीक है, ये टेंसेस तीनों कहां से निकल कर आते हैं? ये तीनों टेंसेस निकल कर आते हैं टाइम ऑफ एन एक्शन से। अब आपके मन में एक बात और आ रही होगी कि टाइम ऑफ एन एक्शन तो ठीक है, लेकिन स्टेट ऑफ एन एक्शन क्या है? ये क्या है? स्टेट का मतलब होता है दशा या फिर स्थिति। ये हमको ये भी बता देता है, बड़ा चुगलखोर है। जैसे लड़कियां होती है ना, किसी लड़की को कोई बात बता दीजिए आप, कोई भी बात, किसी लड़के को अगर कोई बात आप बता दें तो उसके पेट से आप बात बाहर नहीं निकाल सकते। लेकिन किसी लड़की को अगर कोई बात बता दीजिए, जब तक सौ लोगों को नहीं बता देगी, हर एक तरह से बताएगी, हर एक डिटेल में बताएगी कि ये ऐसे ऐसे ऐसे। उसी तरह से ये भी बड़ा चुगलखोर आदमी है, ये चुगली करने में इसको मजा आता है। पहली चीज तो ये आपको टाइम बता देगा, यानी पूरी पूरी स्थिति बता देगा कि प्रेजेंट पास्ट फ्यूचर कब हो रहा है, ये भी जान लो। साथ ही साथ आपको ये, ये भी बता देगा कि आपकी दशा क्या है, यानी उस काम की दशा क्या है, उस काम की स्थिति क्या है बता देगा, उसकी दशा तक बता देगा, उसकी स्थिति क्या है ये भी बता देगा। यानी जैसे मैं लिख दूं एक वाक्य, Ram is eating an apple, ये हो गया फुल स्टॉप। तो ये है काम की दशा। काम की दशा ये है कि राम सेब खा रहा है, अर्थात इस काम की दशा ये है कि ये काम अभी हो रहा है। यानी ये आपको ये भी बता देगा कि काम अभी हो रहा है या फिर काम हो चुका है या फिर काम होगा। काम की दशा और काम का समय जो बताता है वो टेंस कहलाता है।
समझ में आ गई बात? यहां से टेंस के दो पार्ट निकले हैं, एक टाइम ऑफ एन एक्शन, एक state of an action. Time of an action से तीन टेंस निकल कर आए, एक प्रेजेंट टेंस, एक पास्ट टेंस, एक फ्यूचर टेंस। और स्टेट ऑफ एन एक्शन का मतलब होता है कि ये आपको कार्य की दशा या फिर स्थिति बता देता है कि काम पूरा हुआ है या फिर अधूरा है या फिर अभी होने वाला है। जो भी स्थिति होगी आप टेंस की टेंस की मदद से उस कार्य की स्थिति जान सकते हैं। चलिए, अब टेंसेस की भी कमजोरी होती है। बहुत सारे लोग परेशान रहते हैं टेंसेस को देखकर। टेंसेस की भी कमजोरी होती है। प्रेजेंट टेंस है अगर तो इसकी कमजोरी होती है हा। अगर हिंदी वाक्य के अंत में हा शब्द आ रहा है तो 99% चांस ये है कि वो वाक्य प्रेजेंट टेंस का होगा। पास्ट टेंस की कमजोरी होती है था, एकदम बच्चों की तरह पढ़ा रहा हूं, एकदम छोटे बच्चों की तरह। अगर वह हिंदी वाक्य के अंत में था आता है तो 99% चांस ये है कि वाक्य पास्ट टेंस का होगा। और फ्यूचर टेंस की कमजोरी होती है गा। अगर वाक्य के अंत में गा आ रहा है तो 99% चांस ये है कि वाक्य फ्यूचर टेंस का होगा। क्लियर हो गया? अब इन टेंसेस के भी पार्ट होते हैं जिसका अगले पार्ट में हम अध्ययन करेंगे। अगले वीडियो लेक्चर में हम इसके आगे बढ़ेंगे, क्योंकि मुझे ये पूरी की पूरी सीरीज कंप्लीट करनी है और साथ ही साथ मैं आपको पूरी की पूरी सीरीज की नोट्स भी दूंगा, तो मन लगाकर पढ़िएगा। मैं आज वादा कर रहा हूं आप सभी से, भले ही आप ग्रामर में कितने भी कमजोर हों या फिर ग्रामर आपकी अच्छी हो फिर भी आप ग्रामर में जूझ रहे हो समस्याओं से, आप competitive exam में बार-बार असफल हो रहे हो ग्रामर की वजह से, तो मैं वादा कर रहा हूं कि इस सीरीज को कंप्लीट कर लीजिएगा। ये पूरी की पूरी सीरीज फ्री में रहेगी और एक बुक ले लीजिएगा, क्योंकि आपके सपनों से ज्यादा कीमती मेरे लिए कुछ नहीं है। तो एक बुक खरीद लीजिएगा जिस भी competitive exam की आप तैयारी करते हैं। मैं जिस चीज को पढ़ाता जाऊंगा उसे आप मिलाते जाइएगा और आप देखेंगे कि आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे, चाहे बुक कोई भी प्रकाशन की हो, चाहे कोई भी बुक ले रखी हो आपने, आपके डाउट्स क्लियर होते जाएंगे। Competitive exam में जो क्वेश्चंस बार-बार पूछे जा रहे हैं वो भी मैं कराऊंगा और आपको बहुत मजा आएगा मेरे साथ पढ़ने में। चलिए, पूरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। नेक्स्ट पार्ट में हम आपसे फिर से मिलते हैं।